किसान भाइयों, आप जुलाई के पहले सप्ताह में धान की रोपाई का कार्य शुरू करेंगे और उसके लिए आपने धान की नर्सरी इस महीने ज़रूर लगा ली होगी। हम बताना चाहते हैं कि धान की जो स्वस्थ पौध है वही आपको अच्छी पैदावार देगी। अतः ज़रूरत है कि जो नर्सरी में पौधशाला में आपकी पौध खड़ी है उसकी उचित देखभाल करें, उसमें समय से पानी लगाते रहें और साथ ही साथ उसमें कीड़े और बीमारियों का भी आप आकलन करते रहें, उसमें लगातार आप देखते रहें और साथ ही उसमें खरपतवार वगैरह जो होते हैं उनको भी आप निकालते रहें। धान की पौध में पानी लगाने के लिए ये ज़रूरी है कि आप हल्का हल्का पानी उसमें लगातार लगाते रहें और पानी जो है वो शाम के समय में लगाएं, यही अच्छा होगा। साथ ही धान में कई बार जो नर्सरी है हमारी उसमें कुछ बीमारी के लक्षण भी आ जाते हैं। खास करके देखने में आया है कि कुछ पौधे नर्सरी में ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो जाते हैं। ये बकानी बीमारी का लक्षण होता है, इसकी आपको खास सावधानी बरतनी है। ऐसी दशा में अगर बकानी आपकी नर्सरी में सारी में आ गई है तो उसको आप नर्सरी को प्रयोग में ना लाएं, उस नर्सरी को आप तुरंत नष्ट कर दें और खेत के किसी अन्य हिस्से में आप अभी भी नर्सरी तैयार कर सकते हैं, बीज की बुआई नर्सरी में कर सकते हैं। परंतु नर्सरी के खेत में मान लो एक ही हिस्से में आपके वो बीमारी आती है, थोड़ा बहुत हिस्सा प्रभावित है, ज़रूरत से ज़्यादा लंबे पौधे हैं, तो उस केस में आप उन पौधों को अलग रखें, उन पौधों का आप रोपाई में प्रयोग न करें। और जब आप रोपाई करें तो उस समय पर बाविस्टीन का एक घोल बनाएं, एक ग्राम प्रति लीटर पानी, और ज़रूरत के हिसाब से आप ऐसे घोल बना लीजिए। मान लीजिए 10 लीटर घोल बनाना है आपको तो 10 ग्राम बाविस्टीन ले लें और फिर जो पौध आप उखाड़ेंगे और खेत में रोपाई करेंगे उसके पहले आप 15 मिनट तक उस पौध को, उस जो घोल बनाया बाविस्टीन का उसमें आप रखें और फिर उसकी आप रोपाई करें। धान की जो पौधशाला है उसमें कई बार कीड़े मकोड़ों का भी आक्रमण हो सकता है, आप ध्यान रखें। कई बार पत्ते लपेटने वाला कीड़ा इसमें आ जाता है, वो एक सुरंग सी बना लेता है और पत्ता आगे से मुड़ जाता है। ऐसी दशा में आप जो उपयुक्त कीटनाशी है उसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए क्लोरपायरीफॉस नाम की दवाई आती है, उसकी 2 मिलीलीटर मात्रा प्रति लीटर पानी प्रयोग करें और करीब 60 से 70 लीटर घोल आप बना लें। ये घोल एक हज़ार वर्ग मीटर क्षेत्र जो नर्सरी का है आपका उसके लिए पर्याप्त होगा। ये 1000 वर्ग मीटर क्षेत्र आपको एक हेक्टेयर में रोपाई के लिए पौध आपको देगा।